एकतरफा प्यार में पड़ा आम आदमी पार्टी का नेता युवती को किया किडनैप। जी हां, मध्य प्रदेश के रीवा जिले से चौंकाने वाला सामने आया है, जहां आम आदमी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ चुके सॉफ्टवेयर इंजीनियर गौरव वर्मा ने एकतरफा प्यार में युवती का अपहरण करके बंधक बना लिया। इसके बाद उसे कार बैठाकर शहर की अलग अलग जगहों पर घुमाता रहा। वही कार ड्राइवर ने इंसानियत दिखाते हुए मौके का फायदा उठाते हुए कमरे का दरवाजा खोलकर युवती को सही सलामत उसके घर पहुंचा दिया। घर पहुंचते ही युवती ने पूरी आप बीती अपने परिवार को बताई, जिसके बाद परिजनों ने थाने जाकर पूरे मामले की शिकायत दर्ज कराई। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री बोले, ऐसे हिंदुओं को जूते मारो। कथावाचक ने फिर किया मुस्लिमों का विरोध। बता दे, एमपी के इंटरनेशनल कथावाचक पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ के बंटेंगे तो कटेंगे और पीएम नरेंद्र मोदी के एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे बयान का समर्थन किया है। भोपाल में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि यदि हम भारतीय आपस में बंटे तो चीन और पाकिस्तान हमको काट डालेंगे। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने कुंभ में मुस्लिमों का फिर विरोध किया और साफ शब्दों में कहा कि उनका वहाँ क्या काम। इतना ही नहीं, उन्होंने मस्जिदों में घुसने पर हिंदुओं को जूते मारने की भी बात कही। एमपी में गांवों, शहरों के बंद रास्ते खोलेगी सरकार, 15 दिसंबर तक करेगी तलाश, शुरू कर दी कवायद। जी हां, मध्य प्रदेश में राज्य सरकार ने एक महीने तक चलने वाला महाअभियान शुरू किया है। राजस्व महाअभियान 3.0 के नाम से शुरू किए गए इस अभियान का शुभारंभ मुख्यमंत्री Mohan Yadav और उनके मंत्रिमंडल के सदस्यों ने किया। अभियान के अंतर्गत राजस्व विभाग के अनेक काम किए जाएंगे, लेकिन इसके माध्यम से प्रदेश भर में अतिक्रमण कर बंद कर दिए गए गाँव, शहरों के पुराने रास्तों को खोलने की अहम कवायद भी की जा रही है। सीएम हेल्पलाइन सहित मंत्रियों, सांसदों, विधायकों को रसूखदारों द्वारा रास्तों पर कब्जा कर लिए जाने की सबसे ज्यादा शिकायतें की जाती हैं। इस परेशानी को दूर करने के लिए राज्य सरकार ने राजस्व महाअभियान में गांवों, शहरों के पुराने रास्तों को तलाशने पर जोर दिया है। बयालीस साल बाद बनेगा नया मध्य प्रदेश, नवीन संभागों, जिलों, तहसीलों के गठन के लिए शुरू हुई कवायद। जी हां, मध्य प्रदेश का नक्शा जल्द ही बदल सकता है। भौगोलिक और प्रशासनिक दृष्टि से नया मध्य प्रदेश बनाने की प्रक्रिया राज्य सरकार प्रारंभ कर चुकी है। प्रदेश में नए संभागों, जिलों, तहसीलों के गठन के लिए पुनर्गठन आयोग बनाया गया है, जिसने अपनी कवायद चालू कर दी है। आयोग की रिपोर्ट के आधार पर ही प्रदेश के भौगोलिक और प्रशासनिक ढांचे में व्यापक परिवर्तन किया जाएगा। मध्य प्रदेश में बयालीस साल बाद यह कवायद की जा रही है। वारिस तुम मध्य प्रदेश का गौरव, सात लोगों को बचाने वाले बहादुर व्यक्ति को सीएम ने किया वीडियो कॉल। बता दें, शिवपुरी से भोपाल जा रहे एक परिवार के सात सदस्यों की जिंदगी उस समय संकट में आ गई थी जब ब्यावरा के पास हाईवे पर उनकी कार दुर्घटनाग्रस्त होकर एक खाई में गिर गई थी और कार के दरवाजे भीतर से लॉक हो गए थे। इसी दौरान वहां से गुजर रहे ब्यावरा के वारिस खान मसीहा बनकर सामने आ गए और एक एक करके सभी लोगों को सुरक्षित निकाल लिया। इस बीच वे खुद भी घायल हो गए, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। दरअसल दुर्घटना के वक्त वारिस खान तत्काल अपनी मोटरसाइकिल वहीं छोड़कर कार के कांच तोड़ने में जुट गए और एक एक करके सभी को सुरक्षित निकाल दिया। उन्होंने अपनी जान की भी परवाह नहीं की।
आज से कैशलेस हुए पेट्रोल पंप, आदेश लागू। जी हां, मध्य प्रदेश पुलिस के पेट्रोल पंपों और सभी अशासकीय गतिविधियों में अब नकद लेने देन आज से बंद कर दिया गया है। इस संबंध में पंद्रह दिन पहले आदेश दिए गए थे, जिसमें पंद्रह नवंबर से नकद लेने पर रोक लगाने को कहा गया था, जो आज पंद्रह नवंबर को लागू कर दिया गया। अब अगर किसी कारण से कैश में लेन देने करना पड़े तो उपभोक्ता को उसकी देनी होगी, जिस पर उपभोक्ता का मोबाइल नंबर लिखना अनिवार्य होगा। हालांकि इकतीस दिसंबर के बाद पूरी तरह से कैशलेस लेन देन ही होगा। इसकी जानकारी भी अभी नकद लेन देने करने वाले उपभोक्ताओं को दी जा रही है। स्टूडेंट्स के लिए सुनहरा मौका, एमपी सरकार कराने जा रही ये धार्मिक प्रतियोगिता, विनर को मिलेंगे एक लाख। बता दें, मध्य प्रदेश में तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए एक सुनहरा मौका सामने आया है। बता दें कि प्रदेश की मोहन सरकार इस्कॉन के सहयोग से गीता महोत्सव का आयोजन कराने जा रही है। इस महोत्सव में भगवान कृष्ण के जीवन से जुड़े हुए सवाल पूछे जाएंगे। प्रतियोगिता का नाम वैल्यू एजुकेशन कॉन्टेस्ट रखा गया है। इस परीक्षा में जीतने वाले पहले विजेता को एक लाख रुपए मिलेंगे। वहीं वैल्यू एजुकेशन कॉन्टेस्ट प्रतियोगिता में एमपी बोर्ड के किसी भी प्राइवेट और सरकारी स्कूल के नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के छात्र भाग ले सकते हैं। यह प्रतियोगिता हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगी। आप और ज्यादा जानकारी किसी न्यूज वेबसाइट या अपने शिक्षक से ले सकते हैं। घर में लगी भीषण आग, पति पत्नी जलकर खाक, पोटली में ले जानी पड़ी हड्डी और राख। जी हां, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से बड़ा मामला सामने आया है, जहां आग लगने से पत्नी पति जिंदा जल गए हैं। दोनों की बिस्तर पर हड्डियां और राख मिली है। पड़ोसियों की सूचना के बाद फायर ब्रिगेड की टीम ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। वहीं पुलिस ने शव को पोटलियों में बांध कर ले गई। यह पूरा मामला मिसरोद थाना क्षेत्र के जाटखेड़ी का है, जहाँ बुधवार गुरुवार की दरमियानी रात पड़ोसियों ने कमरे से धुआं उठते देखा था। मामले का खुलासा जाकर तब हुआ जब पति पत्नी का शव जली हालत में मिले। मृतकों की पहचान सतीश बिरोड़ और आम्रपाली के रूप में हुई है। जबलपुर की होटल में पकड़ाया सेक्स रैकेट, पांच कॉल गर्ल के साथ पांच लड़के पकड़ाए। मध्य प्रदेश के जबलपुर में पुलिस ने एक होटल पर छापा मारते हुए देह व्यापार के कारोबार का पर्दाफाश किया है। शुक्रवार को पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली थी कि शहर में कृषि उपज मंडी के पास एक होटल में सेक्स रैकेट संचालित किया जा रहा है। पुलिस ने टीम बनाकर होटल पर रेड मारी तो होटल के अलग अलग कमरों में युवक युवतियां संदिग्ध हालत में मिले, जिन्हें पकड़कर पुलिस थाने लेकर आई है और पूछताछ कर रही है। हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, पति या पत्नी नौकरी करने के लिए एक दूसरे को मजबूर नहीं कर सकते। बता दें, मध्य प्रदेश की इंदौर हाईकोर्ट बेंच ने एक बड़ा फैसला सुनाया है, जिसमें कोर्ट के द्वारा कहा गया है कि पति द्वारा पत्नी को नौकरी छोड़ने और उसे पति के मर्जी के हिसाब से रहने के लिए मजबूर करना क्रूरता की श्रेणी में आता है। केंद्र सरकार के अंतर्गत आने वाली संस्था में प्रबंधक के रूप में इंदौर में कार्यरत महिला ने आवेदन दिया था कि पति उसे नौकरी छोड़कर भोपाल में साथ रहने के लिए मानसिक तौर पर परेशान कर रहा है।